हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों आप लोग का इस लेक्चर वीडियो में Akg study centre के एक नए वीडियो में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग इस लेक्चर वीडियो के माध्यम से देखेंगे Class 10th का साइंस। क्या देखेंगे? Class 10th का साइंस, जिसमें हम लोग बोलते हैं, हम लोग देखेंगे तो वह आज ट्रिक के साथ देखेंगे। क्या देखेंगे? ट्रिक के साथ देखेंगे। जो भी टॉपिक देखेंगे वह हमारा आज ट्रिक के साथ होगा। क्यों देखेंगे? या देखिए, जैसे कि आपको पिछला क्लास जो भी दिया गया था, ऑब्जेक्टिव का क्लास दिया गया था, उसमें जो है कि कुछ बच्चे का कमेंट आया था कि एक दो क्वेश्चन था, जैसे कि एक दो क्वेश्चन बताया गया था जिसमें क्या था, उस बच्चे को समझ में नहीं आया था, तो वो भी क्या था, कमेंट आया था कि इसका जो है कि फिर से हमको पूरी डिटेल में बताई जाए। तो उसी को हम लोग आज जो है कि यह समझिए, तो एक तरह से आपका डाउट क्लास रहेगा, लेकिन यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। इससे जो है कि जो भी बच्चा कमेंट किया है वह बहुत अच्छा किया है, क्योंकि इससे आपको जो है कि एग्जाम में हंड्रेड परसेंट, जैसे कि देखिए आपको पाँच से दस नंबर एग्जाम में आपका क्लियर हो जाएगा। यानी यह आपका केमिस्ट्री का जो है कि क्वेश्चन है, यानी केमिस्ट्री से रिलेटेड यह क्वेश्चन है, तो इससे जो है कि रिलेटेड आपको एग्जाम में जो है कि पाँच नंबर से दस नंबर हर साल पूछा जाता है। यह कौन सा टॉपिक है तो हम लोग पहले शुरू करते हैं। देखिए आप लोग को वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारा फर्स्ट टॉपिक क्या कह रहा है, आयनिक यौगिक। यानी हम लोग इसमें देखेंगे विस्तार से तो आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक। क्या देखेंगे? आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक, और उसी के साथ हम लोग ऑब्जेक्टिव का कुछ क्वेश्चन करेंगे और उस पर जो है कि हम लोग बहुत सारे सवाल, जैसे होता है कि सहसंयोजक बंधन क्या निकालना है, सहसंयोजक बंधन जिसमें आपको single bond, double bond, triple bond ये सभी जो है कि जुड़ा रहता है, तो उसको पहचानने में आप लोग को दिक्कत होता है। या आयनिक यौगिक कौन है, सहसंयोजक यौगिक कौन है, तो उसको पहचानने में काफ़ी दिक्कत होता है, जो कि आपको ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है। और यह जो आपको लैंग्वेज दिया गया है यह आपसे सब्जेक्टिव में भी पूछता है, तो इसके लिए आपको जो है कि काफ़ी हेल्प मिलेगा। अगर सब्जेक्टिव पूछेगा तो आप जो है कि लैंग्वेज लिख दीजिएगा, ऑब्जेक्टिव पूछेगा तो उसमें भी आप ट्रिक के साथ जैसे बता देंगे, आप उसके अनुसार काफ़ी जो है कि जल्दी से उसको क्वेश्चन का आंसर पकड़ लीजिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। फर्स्ट हमारा क्या है, कह रहा है आयनिक यौगिक क्या है। यानी आयनिक यौगिक को पहले समझते हैं। क्या कह रहा है, वैसे यौगिक जो धन एवं ऋण आवेश युक्त आयनों से मिलकर, यानी वैसे यौगिक जो क्या है, धन एवं ऋण, यानी एक प्लस एक माइनस, जो कि धन कहने का मतलब प्लस और ऋण कहने का मतलब माइनस। तो वही कह रहा है कि वैसे यौगिक जो धन एवं ऋण आवेश युक्त आयनों से मिलकर, अर्थात क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से बने होते हैं, आयनिक यौगिक कहलाते हैं। अब देखिएगा आपको आंसर जो है कि नहीं समझ में आया होगा, फिर से समझने का प्रयास कीजिए। क्या कहा है, वैसे यौगिक जो धन एवं ऋण आवेश युक्त आयनों से मिलकर के बने होते हैं आयनिक यौगिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? आयनिक यौगिक कहलाते हैं।
आपको जब आंसर लिखना होगा तो आप इसको नहीं लिखिएगा, सिर्फ आप इतना लिखिए, वैसे यौगिक जो धन एवं ऋण आवेश युक्त आयनों से मिलकर बने होते हैं आयनिक यौगिक कहलाते हैं। या फिर तो कुछ दिया उदाहरण N A C L comma M G C L two, यानी एन ए सी एल है एम जी सी एल टू है, यह आपका आयनिक यौगिक के उदाहरण है। इसका पहचानने का नियम यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए इसका पहचान का नियम है, जैसे आयनिक यौगिक एन ए सी एल और एम जी सी एल टू है, मैंने आपको बता दिया, लेकिन आपको कंफर्म नहीं होगा कि यह आयनिक यौगिक है या नहीं है। फिर दूसरा अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो है कि दूसरा उदाहरण मिलेगा तो आप पहचानने में दिक्कत हो जाएगा आपको। तो यहाँ पे हम आपको बताते हैं क्या है पहचानने का, वह एक ट्रिक है जो आपको बता रहे हैं, बहुत ही अच्छा ट्रिक है। यह बहुत काफ़ी मेहनत करने के बाद यह ट्रिक मिला है। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है दिया गया है, धातु अधातु से बने यौगिक, यानी धातु और या धातु वह कह सकते हैं कि धातु और अधातु से बने यौगिक जो भी होंगे वह हमारा आयनिक यौगिक कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? धातु और अधातु के, या फिर हम इसको इस प्रकार से भी परिभाषा में बोल सकते हैं कि धातु और अधातु के बीच इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से बने यौगिक को क्या कहते हैं? आयनिक यौगिक कहते हैं। क्या कहते हैं? तो आयनिक यौगिक कहते हैं। ये भी लैंग्वेज आपका काफ़ी ईजी है। धातु अथवा क्या है, धातु और अधातु के, क्या धातु और अधातु के बीच इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से बने यौगिक को क्या कहते हैं? आयनिक यौगिक कहते हैं। यह आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे उदाहरण है N A C L M G C L two, यानी यह है आपका सोडियम क्लोराइड और यह है आपका मैग्नीशियम क्लोराइड। अब देखिएगा यहाँ पे यह जो है एन ए सी एल जो है वह क्या है, यह आपका नमक है और एम जी सी एल टू यह मैग्नीशियम क्लोराइड है। अब देखिएगा यहाँ पे पहचान जो है वह धातु और अधातु है। यहाँ पे देखिए धातु और अधातु कहने का क्या मतलब है, यहाँ पे अगर हम एन ए सी एल को लेते हैं तो यहाँ पे हमारा एन ए जो है वह सोडियम है। क्या है? एन ए सोडियम है, जो कि आपका क्या है, यह धातु है, यानी एन ए जो है वह सोडियम है और यह सोडियम का संकेत है जो कि ये क्या है, यह धातु है। अब आपको इसके बाद आपका सी एल है जो कि क्लोरीन है। क्या है? सी एल क्लोरीन है, यह आपका क्या है, अधातु है। क्लोरीन जो है वह अधातु है। तो अब देखिए एक धातु और एक अधातु मिलकर के जो यौगिक बनाया है वह क्या बनाया, आयनिक यौगिक कहलाएगा। यह जो हमारा यौगिक है वह आयनिक यौगिक कहलाएगा। फिर है आपका M G C L two, क्या है M G C L two, जो कि यह मैग्नीशियम है एम जी, वह आपका धातु है, और उसके बाद सी एल टू जो है वह क्लोराइड है, जो कि क्या है, यह आपका अधातु है। तो एम जी सी एल टू मिल करके जो भी यौगिक बनाया वह आपका अधातु है। अब हम लोग इसको फिर आगे ट्रिक के साथ समझेंगे कैसे और इसमें और ट्रिक लगाएंगे और काफ़ी इजी बन जाएगा, तो पुनः आपको बताया जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या कह रहा है। अब सहसंयोजक यौगिक क्या है, सहसंयोजक यौगिक। देखिएगा बहुत अच्छा प्रश्न है, यह आपसे टू मार्क्स में भी पूछता है। कह रहा है कि जब दो परमाणु आपस में इलेक्ट्रॉन का साझेदारी करके अपना अष्टक पूर्ण करते हैं। क्या कहा है कि जब दो परमाणु आपस में क्या करते हैं, मिल करके इलेक्ट्रॉनों का साझा या साझेदारी करके अपना अष्टक जो है वह पूर्ण करते हैं, तब उनके बीच जो रासायनिक बंधन बनता है उसे सहसंयोजक बंधन कहा जाता है, यानी कोवैलेंट बॉन्ड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सहसंयोजक बंधन या कोवैलेंट बॉन्ड उसे कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका सहसंयोजक यौगिक है, तो इसी में आपका है क्या है, उसे सहसंयोजक बंधन कहते हैं, और इनके साझा करने से जो यौगिक बनता है उस सहसंयोजक यौगिक कहते हैं। यानी इसके साझेदारी से जो भी यौगिक बनता है वह आपका सहसंयोजक यौगिक कहलाता है। क्या कहलाता है? सहसंयोजक यौगिक कहलाता है। अब देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन था आयनिक यौगिक। क्या था? आयनिक यौगिक, जिनमें था इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता था। क्या था? स्थानांतरण था इलेक्ट्रॉनों का। बहुत अच्छा से समझिएगा, क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन जो था वह आपका क्या था? आयनिक यौगिक, जिसमें आपका इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण था। कहने का मतलब है कि एक जो है अगर उसमें जैसे एक धातु है और एक अधातु है, तो एक जो है कि अगर इलेक्ट्रॉन त्याग करेगा तो दूसरा उसे ग्रहण करेगा, यानी एक जगह से वह कहाँ चल जा रहा है, दूसरे जगह चल जा रहा है, एक घर से वह दूसरे घर अब जा रहा है, तो हमारा क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण कर रहा है, यानी एक जो है कि अपने घर से निकाल रहा है तो दूसरा उसे ग्रहण करके अपने घर में रख रहा है, तो हमारा क्या हो गया, वहाँ पे स्थानांतरण हो रहा है जो है कि इलेक्ट्रॉन का, तो हमारा सह क्या कहलाएगा, आयनिक यौगिक कहलाता है, और उसे हम लोग बैठा है। यह आपका है सहसंयोजक यौगिक। क्या है? सहसंयोजक यौगिक, जिसमें क्या है, इसमें इलेक्ट्रॉनों का साझा या साझेदारी उसी को कहते हैं। इसमें क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉनों का साझा हो रहा है या साझेदारी हो रहा है। तो साझेदारी कहने का मतलब होता है क्या, जैसे देखिए अगर कोई भी चीज़ जैसे हमारे पास है, अगर मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए हमारे पास पाँच रुपये है, ठीक, आपके पास भी कितने हैं, पाँच रुपये है। अगर कोई चीज़ क्या है, अगर छः रुपये में मिल रहा है तो देखिए अगर कोई चीज़ छः रुपये में मिल रहा है तो आपके पास भी क्या हो रहा है, एक रुपये कम हो रहा है, मेरे पास भी एक रुपये कम हो रहा है। मैं चाहूँगा कि आप मुझे एक रुपये दे दीजिएगा तो मैं इसे खरीद लूँगा, लेकिन आप चाहेंगे कि नहीं मेरे पास भी एक रुपये कम है, अगर आप देते हैं तो इसे मैं खरीद लूँगा, ऐसा होता है। लेकिन जब हम क्या करेंगे, दोनों आदमी मिलकर और इसे साझेदारी करेंगे, इसमें से हम क्या करेंगे जो है कि हम दोनों के लिए क्या हो जाएगा, सफल हो जाएगा काम। तो वही आपके कहा, यहाँ पे कहा है कि इलेक्ट्रॉनों का जब साझेदारी या स, क्या होता है, साझा करके जो अपना अष्टक पूर्ण करते हैं, तब उनके बीच जो रासायनिक बंधन बनता है उसे क्या कहते हैं, सहसंयोजक बंधन यानी कोवैलेंट बॉन्ड कहते हैं। सहसंयोजक बंधन को ही इंग्लिश में बोला जाता है कोवैलेंट बॉन्ड। तो यही आपका है। और उसके बाद है इनके साझा करने से जो यौगिक बनता है, यानी जो भी यौगिक का निर्माण होता है इनके साझेदारी से, उसे हम सहसंयोजक यौगिक कहते हैं। क्या कहते हैं, सहसंयोजक यौगिक कहते हैं।
अब देखिए आपसे क्वेश्चन कर सकता है कि सहसंयोजक बंधन क्या है या सहसंयोजक यौगिक क्या है। आपसे पूछे सहसंयोजक यौगिक, आप इतना आंसर दीजिएगा, काफ़ी इजी है, आपको पूरा का पूरा टू मार्क्स मिलेगा। अगर आपसे सिर्फ पूछे सहसंयोजक बंधन किसे कहते हैं, आप यहाँ तक कीजिए, यहाँ तक दीजिए परिभाषा, सहसंयोजक बंधन कहते हैं यहाँ तक, आपका पूरा का पूरा टू मार्क्स मिलेगा, कहीं से नहीं कटने जा रहा है। तो यह आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको याद कितना पर करना पड़ा है, सिर्फ एक क्वेश्चन, आंसर आपका दो क्वेश्चन का मिल रहा है और आपको इससे ऑब्जेक्टिव में काफ़ी हेल्प मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे है क्या है, बंधन के प्रकार, क्या दिया है, बंधन के प्रकार। अब देखिएगा यहाँ पे बंधन के प्रकार दिया है तो आपको जो देगा वह पूछ सकता है कि सहसंयोजक बंधन जो है वह कितने प्रकार के होंगे। यहाँ पे आपको बताएंगे वह तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन, तो एकल तो आप लिखिएगा एकल सहसंयोजक बंधन, क्या लिखिएगा, एकल सहसंयोजक बंधन यानी सिंगल कोवैलेंट बॉन्ड, क्या लिखिएगा, सिंगल कोवैलेंट बॉन्ड। और यह होगा द्विसहसंयोजक बंधन यानी डबल कोवैलेंट बॉन्ड। और उसके बाद होगा आपका एक होगा त्रिसहसंयोजक बंधन जो कि ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड होगा, क्या होगा, ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड। अब देखिए यहाँ पे है एकल सहसंयोजक बंधन का कुछ उदाहरण दिया गया है। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, C L two C H four, यानी सी एल टू यह अलग है और सी एच फोर अलग है, यह दो उदाहरण दिया गया है, यह आपका एकल सहसंयोजी बंधक का उदाहरण है। उसके बाद है C O two comma O two, यह दोनों अलग अलग उदाहरण है, यह आपका द्वि क्या है, द्विसहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। और यह एन टू और सी टू एच टू यह आपका त्रिसहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। अब इसको चलिए हम लोग समझते हैं ट्रिक के साथ कैसे इसको बनाना है। अब देखिए इसका जो पहचान का नियम है यानी सहसंयोजक बंधन को जो पहचानने का ट्रिक है सहसंयोजक यौगिक, वह क्या है, दो या दो से अधिक अधातु, क्या होंगे, दो या दो से अधिक अधातु, उसी को ब्रैकेट में लिखा गया है अधातु कॉमा अधातु, यानी वहाँ पे दो भी हो सकता है या दो से अधिक भी अधातु जब होगा वह क्या होगा, उससे जब यौगिक बनेगा वह हमारा क्या कहलाएगा, सहसंयोजक यौगिक। जैसे आपने यहाँ पे देखिए अभी आपने देखा, क्या देखा, सहसंयोजक यौगिक का जो उदाहरण है H C L comma C H four, क्या है, H C L comma C H four. अब देखिए इसमें जो है आपका हाइड्रोजन यह आपका अधातु है, सी एल यह आपका क्लोरीन है जो कि ये भी आपका अधातु है। अब दो अधातु मिलकर क्या बना रहा है, एक यौगिक का निर्माण कर रहा है जो कि आपका क्या है, सहसंयोजक यौगिक है। आपको उसके बाद है सी एच फोर जिसमें आपका कार्बन भी क्या है, अधातु है और हाइड्रोजन भी अधातु है, दोनों अधातु मिलकर क्या बनाया, यह मीथेन का निर्माण कर रहा है जो कि आपका क्या है, यह एक हाइड्रोकार्बन का भी उदाहरण है जिसमें क्या होता है, हाइड्रोकार्बन कहने का मतलब है जिसमें हाइड्रोजन और कार्बन सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन और कार्बन होना चाहिए। तो इसमें आपका क्या है, हाइड्रोजन एच है और कार्बन सी है, तो हाइड्रोजन और कार्बन है तो यह आपका हाइड्रोकार्बन का भी उदाहरण है। अब देखिए यह आपका सी एच फोर जो था इसमें क्या है, दोनों अधातु है जो कि सहसंयोजक यौगिक का उदाहरण है।
अब आशा करता हूँ कि यह जो है कि आपको पहचानने में काफ़ी हेल्प होगा। जैसे कोई अगर पूछेगा कि आयनिक यौगिक कौन है या सहसंयोजक यौगिक कौन है, तो इसमें आपको पहचानने में काफ़ी हेल्प मिलेगा, क्योंकि ज़्यादातर केस में यही होता है। क्या होता है, ज़्यादातर अधिकतर नियम यही हमको देखने को मिलता है कि जो भी क्या होता है आयनिक यौगिक होता है, उसमें होता है कि एक धातु और दूसरा अधातु मिलकर बनता है। एक धातु और दूसरा अधातु मिलकर यौगिक बनाता है, वह आयनिक यौगिक होता है। और क्या होता है, चलिए इसको हम लोग देखते हैं ट्रिक के साथ। यहाँ पे कुछ उदाहरण, जैसे देखिए इसका पहचान आपको बता दिए। अब जो कल का क्वेश्चन था, जैसे पिछले क्लास का जो डाउट प्रश्न था वह आपका यही है। क्या है, यही है। क्या है, N2 अणु में नाइट्रोजन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं। N2 अणु में, या फिर पूछ देगा कि नाइट्रोजन अणु में परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं। अब देखिए अभी आपको बताएं सहसंयोजक आबंध, क्या बताए हैं, सहसंयोजक आबंध, जो कि क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों का वहाँ पे साझेदारी होता है, यानी जितने इलेक्ट्रॉन का साझेदारी होता है और वहाँ पे जितने जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी होता है उतने बंधन का निर्माण होता है। अगर एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब है कि दो इलेक्ट्रॉन, अगर एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है तो वह एक बंधन बनाता है, यानी यह आपका सिंगल कोवैलेंट बॉन्ड होगा। अगर दो जोड़ा इलेक्ट्रॉन का, जैसे दो जोड़ा इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब इस प्रकार, तो यह आपका डबल कोवैलेंट बॉन्ड। अगर तीन जोड़ा इलेक्ट्रॉन यानी छः इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है तो आपका क्या होगा, ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड होगा, यानी त्रि सहसंयोजक बंधन। तो अभी आपसे क्या पूछा है, N2 अणु में नाइट्रोजन परमाणु के बीच कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं। ऑप्शन है वन, टू, थ्री या इनमें से कोई नहीं। आपका आंसर जो दिया गया है वह आपका आंसर नंबर सी है, यानी थ्री सहसंयोजक बंधन है इसमें। अब समझने का प्रयास करते हैं इसको कि यह जो है कि कैसे सहसंयोजक तीन जो है इसमें जो है कि तीन सहसंयोजक बंधन आएगा। देखिएगा बहुत अच्छा प्रश्न है, आपको बताते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे देखेंगे पहले एकल सहसंयोजक बंधन से, यानी एकल सहसंयोजक बंधन का जो उदाहरण है उससे हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम लोग लेते हैं जो है कि एकल सहसंयोजक बंधन में क्या उदाहरण दिया गया है, यहाँ पे आपका है Cl2 और CH4। इसी को हम लोग पहले देखते हैं क्या है Cl2 और CH4। यह आपका एकल सहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। देखते हैं इसको, यह कैसे एकल सहसंयोजक बंधन है। जैसे देखिए यहाँ पे फर्स्ट लेते हैं Cl2। अब देखिएगा बहुत अच्छा से समझने का प्रयास कीजिएगा। Cl2 जो है यह आपका क्या है, क्लोरीन है। क्लोरीन जो है उसका परमाणु संख्या कितना होता है, तो सत्रह होता है। अगर आपको परमाणु संख्या याद नहीं है तो उसको आपको याद करना होगा। उस, अब उसके बाद इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी आपको याद करना होगा, यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाने आपको आना चाहिए और इसका परमाणु संख्या भी याद रहना चाहिए, तभी आपको यह बन पाएगा, नहीं तो नहीं बन पाएगा। देखिए अब यहाँ पे क्या है, क्लोरीन है जो कि क्या आता है, सत्रह नंबर पे आता है। क्या आता है, सत्रह नंबर पे। इसका अगर हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो यह कितना आएगा, दो कितना आएगा? दो कौमा आठ कौमा सात। कितना आएगा? दो कौमा आठ कौमा सात, यानी फर्स्ट कोष में दो, सेकेंड में आठ और तीस थर्ड में कितना आएगा? तो सात आएगा। अब देखिए इसके बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है? तो इसके बाहरी कक्षा में कुल सात इलेक्ट्रॉन है। क्लोरीन के जो बाहरी कक्षा है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? तो सात इलेक्ट्रॉन है। अब देखिएगा यहाँ पे सी एल टू है तो दो बार हम लोग सी एल टू लिख देते हैं, एक बार सी एल हो गया, एक बार सी एल, यानी दो बार हम लोग सी एल टू ले लिए। अब देखिए इसके बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रॉन दर्शा देते हैं, जैसे एक हो गया, दो हो गया, तीन, चार, पाँच, छः, यह आपका हो गया, और एक यहाँ पे देते हैं सात। इसके पास भी सात इलेक्ट्रॉन है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात, कितना हो गया? सात इलेक्ट्रॉन हो गया। अब देखिएगा बहुत अच्छा से समझने का प्रयास कीजिएगा, इसमें भी सात इलेक्ट्रॉन है और इसमें भी सात इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए कोई भी जो भी होता है, जैसे परमाणु, कोई भी परमाणु है वह क्या करता है, अपना अष्टक नियम पूरा करना चाहता है, यानी आपने को पहले ही बताया है कि वह क्या करता है, साझेदारी करके अष्टक अपना पूर्ण करना चाहता है। सिर्फ हाइड्रोजन ही एक ऐसा परमाणु है जो क्या करता है, वह द्विअष्टक पूर्ण करता है, यानी वह द्विअष्टक पूर्ण करता है, उसमें सिर्फ उसको कितना चाहिए, बाहरी कोष में उसको सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। उसके पास एक रहता है और एक अगर मिल जाएगा तो अपना द्विअष्टक पूर्ण कर लेता है। लेकिन हमको इसमें क्या है, यह क्लोरीन का है, यह क्या करता है, यह जो है कि आपका अष्टक पूर्ण करता है। जैसे आपको पहले ही बताया है कि अष्टक पूर्ण करता है और उससे जो रासायनिक बंधन बनता है वही हमारा क्या होता है, सहसंयोजक बंधन कहलाता है। अब देखिए इसके पास सात इलेक्ट्रॉन है पहले से, तो यह क्या करेगा, इससे साझेदारी करके एक इलेक्ट्रॉन इसका ग्रहण करेगा। क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को इसने ग्रहण कर लिया। अब देखिए इसके पास कुल कितना इलेक्ट्रॉन हो गया, दो इधर था, दो यहाँ चार, दो छः और एक सात था, और यह एक ले लिया तो आठ इलेक्ट्रॉन हो गया। यानी कुल इसके पास क्या हो गया, आठ इलेक्ट्रॉन हो गया। अब यह जो है कि स्टेबल हो गया, यानी यह अस्थायित्व को प्राप्त कर लिया। अब देखिए उसके बाद इसके पास भी कितना है, सात इलेक्ट्रॉन है, यह भी इससे क्या करेगा, साझेदारी करेगा, यानी यह जो है कि इससे भी हिस्सेदारी करके यह क्या किया, इसे साझा कर लिया। तो इसके पास भी सात इलेक्ट्रॉन था, दो दो चार दो छः और एक सात, और यह एक साझा किया तो यह क्या हो गया, आठ इलेक्ट्रॉन हो गया। यानी ये भी अब क्या हो गया, ये भी क्लोरीन जो था वह स्टेबल हो गया। अब देखिएगा यहाँ पे बहुत अच्छा प्रश्न है, क्या है, आपसे पूछा है बंधन का प्रकार, यानी बंध, यह कौन सा बंधन होगा, अब आपको कैसे पता चलेगा। अब देखिए इसके दोनों के बीच जो है वह कितने इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है, एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन, यानी एक इलेक्ट्रॉन यहाँ है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ है, यानी एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है, तो हम वह कितना हुआ बंधन का प्रकार, एक बंधन हुआ, यानी वह आपका एकल सहसंयोजक बंधन है, यानी सिंगल कोवैलेंट बॉन्ड का उदाहरण है। आशा करता हूं कि यह प्रश्न जो है आपको अच्छी प्रकार से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप फिर से कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपका सेकेंड उदाहरण है सी एच फोर, क्या है, सी एच फोर। अब इसको देखते हैं, जैसे देखिए हमारा कार्बन है फर्स्ट जो कि ले लिए, कार्बन की परमाणु संख्या आपका सिक्स होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो कौमा चार आएगा, कितना आएगा, दो कौमा चार आएगा।
तो इसका आपका दो कौमा चार आ गया। अब इसके बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है? तो चार इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए इसके बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए उसके बाद क्या है, यहाँ पे हाइड्रोजन चार गो है, यानी सी एच फोर है, तो हाइड्रोजन इसमें क्या गो है? चार गो है। अब यहाँ पे हम लोग हाइड्रोजन को चारों तरफ दे ले, ले लेते हैं। जैसे यहाँ हमारा सी ले लेते हैं, एच ले लिए एगो, एच यहाँ एगो, दो गो, एक यहाँ एच और एक यहाँ एच। अब देखिए यह चारों एच को हम लोग ले लिए हाइड्रोजन को। अब देखिए हाइड्रोजन का जो परमाणु संख्या होता है वह एक होता है। कितना होता है? एक होता है। और यह जो है कि क्या करता है, इसका जो है कि इलेक्ट्रॉनिक, इसके बाहरी कक्षा में भी एक ही इलेक्ट्रॉन है, यानी इसके पास पूर्ण जो है कि इसका परमाणु संख्या भी एक है और इसके बाहरी कक्षा में भी कितना होता है, एक ही इलेक्ट्रॉन है, जो कि यही है। अब देखिए इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है तो सभी हाइड्रोजन को एक एक इलेक्ट्रॉन जो अपना है इसका दे देते हैं। जैसे इसका एक इलेक्ट्रॉन है इसको दे दिए, इसका एक है इसको दे दिए, इसका एक इलेक्ट्रॉन दे दिए और इसका एक इलेक्ट्रॉन दे दिए। अब देखिए कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन थे? तो चार इलेक्ट्रॉन थे, यानी उसके बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन थे? चार इलेक्ट्रॉन। इसको चारों को दे देते हैं। जैसे यहाँ पे इसको क्रॉस से दर्शा रहे हैं, यहाँ पे एक दे दिए, यहाँ पे एक दे दिए, यहाँ एक दे दिए और यहाँ एक दे दिए, यानी यहाँ पे चार, चारों को जो है कि कार्बन का चारों इलेक्ट्रॉन दर्शा दिए। अब देखिए हाइड्रोजन जो है पहले भी बताया है, यह आपका जो कहा क्या है, यह आपका द्विष्टक पूर्ण करता है, यानी इसको अगर दो इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा तो यह स्टेबल हो जाएगा। अब देखिए इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इससे एक साझेदारी करेगा, यह क्या होगा, यह अपना द्विष्टक पूर्ण कर लिया, यह स्टेबल हो गया। फिर यह हाइड्रोजन इसके पास एक है, इससे यह साझेदारी करेगा, यह आपका जो क्या है, यह द्विष्टक पूर्ण कर लिया, यानी अपना स्टेबल हो गया। फिर यह इससे साझेदारी करके यह अपना द्विष्टक पूर्ण कर लिया और यह इससे साझेदारी करके यह द्विष्टक पूर्ण कर लिया, यानी यह चारों हाइड्रोजन क्या हो गया, जो है कि अब यहाँ अस्थायी तो हो गया, लेकिन अब क्या है, यहाँ पे कार्बन है जो कि बच गया। अब देखिए कार्बन भी क्या है, अगर यह जो है कि साझेदारी कर रहा है तो अपना हिस्सा में है कि अगर दूसरे को खिला रहा है तो दूसरा का हिस्सा में भी यह क्या होगा, अपने खुद जाएगा वहाँ पे खाने। तो देखिए वही बात कहा है यहाँ पे। अब कार्बन जो है कि इसके पास कितना है, क्रॉस से दर्शाए हैं जो कि चार इलेक्ट्रॉन है। अब यह हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन प्राप्त करेगा, क्या करेगा, इससे साझेदारी करेगा, तो यह जो है कि सभी से साझेदारी करेगा, यानी यह जो है कि क्या होगा, अष्टक पूर्ण करेगा, यानी आठ इलेक्ट्रॉन इसके पास चाहिए। तो यह जो है कि चारों हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन लेगा, यहाँ से देखिएगा यह चारों हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन लिया। अब देखिए एक इलेक्ट्रॉन यह हाइड्रोजन का है, एक इलेक्ट्रॉन ये हाइड्रोजन का, दो है, एक ये तीन और एक ये चार, और उसके बाद इसके पास एक ये, एक ये, एक ये और एक ये, चार इलेक्ट्रॉन इसके पास है और चारों इसको हाइड्रोजन से लिया, तो यह आठ इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया, यानी क्या हुआ, यह जो है कि अब स्टेबल हो गया, यानी कार्बन भी हमारा क्या हो गया, यह स्टेबल हो गया। अब देखिएगा यहाँ पे आपको समझने में थोड़ी परेशानी होगी, जो है कि इसमें फिर से आपको बताते हैं क्या था, यहाँ पे आपका सी था, यहाँ पे एच था, यहाँ पे एच था, यहाँ भी एच है, यहाँ भी एच है और उसके बाद यहाँ एच है। अब देखिएगा यहाँ पे इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था और इसका एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे इसके पास एक इलेक्ट्रॉन और इसका एक इलेक्ट्रॉन, यही ना है।
उसके बाद यह एक है और यह एक, यह एक और यह एक। अब देखिएगा यह जो है कि साझेदारी जब किया है तो साझेदारी करके अब देखिए यह जो इससे साझेदारी करेगा तो एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का त्याग हो रहा है, सॉरी एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का जो है साझेदारी हो रहा है, यानी एक हाइड्रोजन का और एक कार्बन का, तो एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हुआ, यानी यह आपका सिंगल बॉन्ड हुआ। यहाँ पे भी एक जोड़े इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हुआ, ये भी आपका सिंगल बॉन्ड है, ये भी एक जोड़ा हुआ और ये भी आपका एक जोड़ा हुआ, यानी यह जो है कि सिंगल बॉन्ड जो है, यानी यह जो है कि एकल सहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। जैसे हम अगर चाहे तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, सी इधर एक बॉन्ड जोड़कर एच, फिर एक बॉन्ड जोड़कर एच, इधर एक बॉन्ड जोड़कर एच और इधर एक बॉन्ड जोड़कर एच। हम इसको अगर कहेगा, जैसे कहेगा कि सी एच फोर का संरचना सूत्र बनाइए, तो आप इस प्रकार से बनाइएगा। उसमें ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, या ऑब्जेक्टिव में भी आपसे पूछ देगा, ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, पूछ देगा कि सी एच फोर का संरचना सूत्र इनमें से कौन है, अगर बना कर देगा तो आपको टिक करना है, नहीं तो आपसे दो नंबर के क्वेश्चन में भी पूछ देता है अधिकतर क्वेश्चन, तो आप इस प्रकार से बनाइएगा, आपको पूर्ण रूप से मिल जाएगा। और वह जो था आपको इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना आपसे पूछेगा, तो आप इससे पहले जो भी बताए हैं साझेदारी करके आप उस प्रकार से बना दीजिए, आपका इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना का वह उदाहरण हो जाएगा। तो उस प्रकार से आप चाहे तो बना सकते हैं। और यह जो था एकल क्या है, एकल सहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। अब हम लोग देखेंगे द्विसहसंयोजक बंधन यानी डबल कोवैलेंट बॉन्ड का उदाहरण। अब देखिए यहाँ पे क्या है, एक है आपका सी ओ टू, फर्स्ट उदाहरण सी ओ टू है। चलिए हम लोग इसको अच्छी प्रकार से देखते हैं। फर्स्ट क्या है, सी ओ टू, फिर वही कार्बन कितना लेंगे जो कि क्या है, इसका परमाणु संख्या छः होता है, और इसको अगर इसका जो है कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो कॉमा चार आएगा, यानी इसके बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। फिर आपका ओ है जो कि ऑक्सीजन का सूत्र है, और अब ऑक्सीजन जो है उसका परमाणु संख्या आठ होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो कॉमा छः करेंगे, कितना आया दो कॉमा छः, यानी इसके बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन है। कितने हैं, तो इसके बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन है। अब हम लोग इसको जो है कि इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना द्वारा दर्शाते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा एक सी है तो एक सी ले लिए, उसके बाद हमारा कितना है ओ है, तो ओ कितना है दो गो ओ है, तो एक ओ यहाँ ले लिए, एक ओ यहाँ ले लिए, ठीक। अब देखिएगा अच्छी प्रकार से समझिएगा, इसके पास क्या गो इलेक्ट्रॉन है, वो ऑक्सीजन के पास बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन है, इसको दो यहाँ दे दिए, दो यहाँ दे दिए, फिर दो यहाँ दे दिए। अब देखिएगा यहाँ पे दे दिए, उसके बाद है यहाँ पे क्या है, अब देखिए इसके पास भी छः इलेक्ट्रॉन है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी इसको छः इलेक्ट्रॉन दे दिए। अब देखिए कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो चार इलेक्ट्रॉन हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन इधर दे दिए, यहाँ पे इसको क्रॉस से दर्शाते हैं, और दो इलेक्ट्रॉन इसका इधर दे दिए, ठीक। अब देखिए यहाँ पे कार्बन का चार इलेक्ट्रॉन दे दिए और ऑक्सीजन का छः था उसके छः दे दिए। अब देखिए यहाँ पे कार्बन जो है ये भी अपना अष्टक पूर्ण करना चाहेगा और ऑक्सीजन जो है ये भी अपना अष्टक पूर्ण करना चाहेगा। अब देखिए यह अष्टक पूर्ण करेगा तो क्या करेगा, यह कार्बन से साझेदारी यानी कार्बन के जो भी इलेक्ट्रॉन है उससे साझेदारी करेगा। तो अब देखिए यहाँ पे कार्बन के इलेक्ट्रॉन से साझेदारी कर रहा है तो इसके पास छः है तो यह इससे दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा। क्या किया, इससे दो इलेक्ट्रॉन का साझेदारी किया। अब देखिए यहाँ पे फिर यह इससे जो है कि यह दो इलेक्ट्रॉन का साझेदारी करेगा, तो यह अपना अष्टक पूर्ण कर लिया, यानी इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण हो गए। अब कार्बन भी क्या करेगा, कार्बन भी उससे साझेदारी करेगा। तो कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन है, यह ऑक्सीजन का इधर से दो इलेक्ट्रॉन लेगा और इसके इधर से दो इलेक्ट्रॉन लेगा, क्योंकि इसने इसको दो इलेक्ट्रॉन दिया है और इधर भी दो इलेक्ट्रॉन दिया है, तो दोनों तरफ से यह जितना दिया है उतना वह लेगा। यानी इसके पास क्या है, यह साझेदारी कर रहा है, वह जितना देगा उतना ही लेगा, ना ही उससे ज़्यादा देगा और ना ही उससे ज़्यादा लेगा, या फिर ना ही उससे कम लेगा और ना कम देगा। तो जितना वह देगा उतना ही वह उससे लेगा। तो यहाँ पे क्या किया, वह दो इलेक्ट्रॉन दिया है तो इससे वह दो ले लिया, और इधर दो दिया है तो इससे दो ले लिया। अब यह अपना अष्टक पूर्ण कर लिया, जैसे दो यहाँ, दो यहाँ, चार और दो छः और दो आठ, यानी कुल मिला के इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। अब देखिए यह अब तीनों का तीनों जो है वह स्टेबल हो गया, यानी अस्थायित्व को प्राप्त कर लिया। अब देखिए यह जो है हमारा क्या है, डबल सहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। और कैसे, तो देखिएगा इसके पास एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे क्या हुआ, साझेदारी, और एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी यहाँ हुआ, यहाँ पे एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हुआ और यहाँ पे एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी, यानी दोनों के बीच कितने जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे दो जोड़ा और यहाँ पे दो जोड़ा, यानी दोनों अलग अलग कितने जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी कर रहे हैं, तो दो जोड़े इलेक्ट्रॉन का साझेदारी कर रहे हैं। इसको हम लोग चाहे तो इस प्रकार से लिख सकते हैं, O double bond C double bond O. इस प्रकार से आप चाहे तो इसकी संरचना बना सकते हैं। ये भी आपको एग्जाम में पूछेगा, इस प्रकार से संरचना सूत्र अगर इसका बना देते हैं तो भी आपका गलत नहीं होगा, ये भी आपका सही है। तो ये हमारा क्या है, यह डबल बॉन्ड द्वारा जुड़ा हुआ है। अब देखिए कार्बन की संयोजकता चार होती है, जो कि क्या है, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, चार हो गया, तो यह कार्बन की भी संयोजकता यहाँ पे पूर्ण है। ऑक्सीजन की आपको क्या हुआ, यह दो जोड़े इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, साझेदारी, जो आपका द्विसहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। नेक्स्ट आपका उदाहरण है ओ टू, क्या है, ओ टू। तो अब देखिए ओ टू हम लोग ले रहे हैं, तो एक ओ यहाँ लिए, एक ओ यहाँ लिए, ओ टू जो है ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन का क्या होता है, उसके बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन है, तो एक यहाँ दिए, एक यहाँ दो, एक तीन, एक चार, एक पाँच, एक छः। देखिए इसको फिर से बनाते हैं, क्या है, एक ओ यहाँ, एक ओ यहाँ। अब देखिए यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन दिए, एक दो, एक तीन, चार, इसको दे दिए, फिर यहाँ पाँच छः, छः इलेक्ट्रॉन दे दिए, इसका भी छः इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, इसके पास भी छः इलेक्ट्रॉन है तो इसको भी दे देते हैं, जिसके पास जितना है उतना दे दिए। अब देखिए इसके पास छः है, इसके पास भी छः है। अब यह जो है कि यह ऑक्सीजन क्या करेगा, इससे साझेदारी करके यह अपना स्थायित्व प्राप्त करेगा, यानी यह स्टेबल होना चाहेगा, जो कि अष्टक पूर्ण करेगा। अब इसके पास छः इलेक्ट्रॉन है तो यह क्या करेगा, इससे दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा, तो क्या हुआ, यह अपना स्थायित्व को प्राप्त कर लिया। और यह जो है कि पुनः इससे साझेदारी करके यह आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण कर लिया, तो ये भी अपना क्या हो गया, स्टेबल हो गया। और यहाँ पे देखिए एक जोड़ा ये और एक जोड़ा ये, यानी दो जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है, जो आपका क्या है, डबल सहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। तो इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, O double bond O. इस ओ टू को हम इस प्रकार से भी लिखे, कोई दिक्कत नहीं है, कोई गलती नहीं है, आपका हंड्रेड परसेंट सही है। तो यह आपका द्विसहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। आशा करता हूँ कि आपने अभी तक जो भी समझा है वह आपको पूर्ण रूप से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछिएगा। यहाँ पे हमारा अब क्या है, त्रिसहसंयोजक बंधन का उदाहरण, यानी त्रिबंधन, ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड। अब देखिएगा ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड में क्या है, एन टू और उसका बाद है C two H two. First हमारा क्या है, एन टू, जो कि नाइट्रोजन का है, जो कि आपको अब जो है कि आप objective question में अभी देखा है, यहाँ पे वही है क्वेश्चन है। नाइट्रोजन क्या है, एन टू अणु में नाइट्रोजन परमाणु के बीच सहसंयोजक आबंध होते हैं, वही क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग इसको समझते हैं। देखिएगा यहाँ पे बहुत अच्छा से समझने का प्रयास कीजिएगा। क्या है यहाँ पे एन टू है, फर्स्ट हम लेते हैं, यहाँ पे क्या है नाइट्रोजन, तो एन दो बार है तो एन को दो बार ले लिए, ले लिए। अब देखिए एन का जो यह नाइट्रोजन है तो इसकी परमाणु संख्या सात होता है। कितना होता है, परमाणु संख्या इसका सात होता है। और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो कॉमा पाँच आएगा। कितना आएगा, दो कॉमा पाँच, यानी इसके बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन आया, तो पाँच इलेक्ट्रॉन आया। इसके नाइट्रोजन के बाहरी कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन आया। अब देखिए इसको हम लोग साझेदारी कराते हैं, यानी कहते हैं ना कि एक दूसरे को प्यार कराते हैं, तो यहाँ पे हम वही क्या करा रहे हैं, यहाँ पे एक दूसरे को साझेदारी कराया जा रहा है, प्यार कराया जा रहा है। तो यहाँ पे क्या है, इसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन है। देखिएगा अब यह किस प्रकार से अपना प्यार को प्राप्त करता है। देखिए यहाँ पे क्या है, इसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दे दिए, एक यहाँ दिए, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, यानी तीन और दो पाँच दे दिए। फिर इसको भी पाँच इलेक्ट्रॉन दे दिए, एक दो तीन चार और पाँच, इसके पास भी पूर्ण हो गया पाँचों का पाँचों इलेक्ट्रॉन। अब यह जो है कि क्या करेगा, यह जो है कि इसके पास पाँच है तो यह क्या करेगा, तीन इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा, यानी इसको अष्टक पूर्ण करने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने के लिए और कितने चाहिए, तो तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए। तीन इलेक्ट्रॉनों का यह साझेदारी करेगा, इसके पास भी पाँच है तो ये भी तीन इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी करेगा, यानी अपना अष्टक पूर्ण करने के लिए। अब देखिए यह जो है कि क्या करेगा, इस तीनों इलेक्ट्रॉन से प्यार कर लिया, इसके तीनों इलेक्ट्रॉन से यह साझेदारी कर लिया, तो यह जो है कि स्टेबल हो गया, यानी अस्थायित्व को प्राप्त कर लिया। अब यह जो है कि अपना अगर दिया है तो यह भी दूसरे से लेगा, तो क्या करेगा, यह इससे लेकर के ये तीन इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी किया जो कि स्टेबल हो गया, यह अस्थायित्व को प्राप्त कर लिया। यहाँ पे देखिएगा एक जोड़ा ये इलेक्ट्रॉन, एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन और एक जोड़ा, यानी कितने जोड़ा इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी हो रहा है, तो आपका तीन जोड़े इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है। कितने जोड़ा, तो तीन जोड़ा, यानी यह आपका त्रिसहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। क्या है, त्रिसहसंयोजक बंधन, ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड का उदाहरण है, जो कि आपका यहाँ पे क्वेश्चन था। यही आपका क्वेश्चन था, एन टू अणु में नाइट्रोजन परमाणु के बीच कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए इसका सेकेंड उदाहरण देखते हैं, क्या कहा है।
है सी टू एच टू, जो कि हमारा कार्बन कितना है दो, एक कार्बन यहाँ, एक कार्बन यहाँ, उसके बाद एच का एगो है तो दो गो, एक एच यहाँ ले लिए, एक एच यहाँ, यानी हाइड्रोजन दो गो था दो गो ले लिए, कार्बन दो गो था तो दो गो के दो गो ले लिए। अब देखिएगा यहाँ फिर से इसको बनाते हैं एच सी सी और एच, यहाँ पे हो गया। अब देखिएगा इसको क्या है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, यानी हाइड्रोजन का परमाणु संख्या एक है और इसके बाहरी कोश में भी एक इलेक्ट्रॉन होता है। कार्बन की परमाणु संख्या छः है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो कॉमा चार होता है, इसके बाहरी कक्षा में सॉरी दो कॉमा चार, इसके बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है, तो इसके पास जो है चार इलेक्ट्रॉन जो भी है वो उसका दे देंगे। जैसे यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन दे दिए इसको, उसके बाद एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, यानी तीन यहाँ पे दे दिए और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, चार इलेक्ट्रॉन हो गया। इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है तो एक यहाँ देंगे, फिर तीन इधर दे देते हैं, तो इसका भी जो चार इलेक्ट्रॉन था वह दे दिए। अब हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन है तो उसको एक दे दिए, यहाँ भी हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है उसका दे दिए। अब देखिएगा इस हाइड्रोजन को दो इलेक्ट्रॉन था, जो एक एक था यह दे दिए, कार्बन का चार चार इलेक्ट्रॉन था दोनों कार्बन को दे दिए। अब हाइड्रोजन जो है वह क्या करेगा, सिंगल इलेक्ट्रॉन से प्यार करके वह अपना द्विष्टक पूर्ण करेगा, यानी वह जो है कि केवल और केवल एक ही इलेक्ट्रॉन से प्यार करता है, तो वह जो है कि एक से साझेदारी किया यहाँ पे कार्बन के एक इलेक्ट्रॉन से, वह अपना द्विष्टक पूर्ण कर लिया। उसके बाद यह जो है हाइड्रोजन फिर इसके इससे जो है कि प्यार करके साझेदारी करके यह अपना द्विष्टक पूर्ण कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पे क्या है, यहाँ कार्बन है और यहाँ पे कार्बन है। अब देखिए यह जो है कि बहुत ही बेशरम इंसान है, क्या कहता है कि मैं जो है कि यह आठ जो है कि जब तक मैं अष्टक पूर्ण नहीं करूँगा, यानी आठ से प्यार नहीं करूँगा तब तक नहीं बैठूंगा। अब यह जो है कि अपना अष्टक पूर्ण करना चाहेगा, तो देखिए यह जो है कि इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ है और एक यहाँ चार इलेक्ट्रॉन है, इधर एक इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए यह क्या करेगा, यह जो है कि कार्बन से भी तीन इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी करेगा और एक यहाँ से हाइड्रोजन का भी इलेक्ट्रॉन का साझेदारी किया। इसके पास चार इलेक्ट्रॉन था, एक हाइड्रोजन का लिया और इस कार्बन से तीन इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी किया, यानी पहले से ही इसके पास चार था और फिर यह चार से और प्यार कर बैठा, जो कि इसका अष्टक पूर्ण हो गया। अब यह कार्बन जो है, अब यह फिर यह भी कहता है कि मैं अगर तुमको तीन अपना दिया हूँ तो मैं तुमसे भी तीन लूँगा। क्या कहा है, मैं तुमसे भी लूँगा और हाइड्रोजन से भी एक लूँगा। ये भी कार्बन जो है कि ये भी लेगा, तो यह भी क्या करेगा, यह जो है कार्बन इससे यहाँ से लेगा और इस हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन लेगा, यानी यह जो है कि यहाँ से साझेदारी किया, इसके पास यहाँ दो इलेक्ट्रॉन और छः इधर, आठ इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी हो गया। क्या हुआ, आठ इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो गया। अब देखिए यहाँ पे एक जोड़ा, दो जोड़ा और तीन जोड़ा, कितने जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हुआ, इस कार्बन और कार्बन के बीच कितने जोड़ा इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हुआ, तो तीन जोड़ा। यह जो है आपका ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड यानी त्रिसहसंयोजक बंधन का उदाहरण है। अब इसको हम चाहे तो इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे देखिए क्या है सी टू एच टू, सी लिख देंगे, ट्रिपल बॉन्ड क्या है ट्रिपल बॉन्ड, फिर सी लिखेंगे। अब यहाँ पे एक एच और यहाँ पे एक एच क्या है? अब देखिएगा यहाँ पे कार्बन की संयोजकता चार है तो तीन यहाँ पे आ गया और एक यहाँ आ गया। इस कार्बन की संयोजकता पूर्ण हो गई। हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड से जुड़ता है, ये भी इसका संयोजकता क्या है? पूर्ण है। इसके पास भी यह संयोजकता हाइड्रोजन का पूर्ण है और यह कार्बन तो इसके पास एक, दो, तीन और चार, ये भी कार्बन जो है कि पूर्ण रूप से संयोजकता इसकी पूर्ण है। तो अब देखिए यह जो है कि पूरी तरह स्टेबल है, यह संरचना सूत्र है, तो आप चाहे तो इस प्रकार से भी बना सकते हैं, या फिर यह आपका त्रिबंध सहसंयोजक बंधन यानी ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड का उदाहरण है। आशा करता हूं कि यह क्वेश्चन आपका जो भी डाउट होगा, यानी जिन बच्चों का यह डाउट था उनके साथ साथ अदर बच्चे का भी यह पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। और मैं आशा करता हूं कि अब आपको सहसंयोजक बंधन या सहसंयोजक यौगिक या आयनिक यौगिक पहचानने में और उसको जो है कि बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, या कोई तो वह एकल बंधन है, द्विबंधन है या त्रिबंधन है, आप आराम से पता कर सकते हैं। धातु अधातु का भी पता चल गया आपको कि वह किस प्रकार से है। अब जैसे देखिए आपको पहले क्या बताएं कि एक धातु था और दूसरा अधातु था आयनिक यौगिक में, जिसका उदाहरण जैसे यहाँ पे एक दूसरा क्वेश्चन का उदाहरण है, क्या है यहाँ पे देखिएगा, कह रहा है निम्नलिखित में कौन सहसंयोजी यौगिक है। अब देखिए यहाँ पे आपसे सिर्फ पूछा निम्नलिखित में कौन सहसंयोजी यौगिक है। अब देखिए इसका आंसर ये भी आपका 28 नंबर क्वेश्चन, यानी इससे पहले आपको जो भी जो है कि 400 objective sorry top 400 M V I objective question का जो सीरीज दिया जा रहा है उसमें आपका ये 28 नंबर क्वेश्चन था। क्या है, निम्नलिखित में कौन सहसंयोजी यौगिक है। ऑप्शन है सी एच फोर, बी में है N A C L, C में है C A C L two, option है D N A two O. क्या है एन ए टू ओ। अब देखिए इसको समझ लीजिएगा, आपका दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर है। जैसे देखिए फर्स्ट आपका क्या है, इसका आंसर जो है वह सी एच फोर है, यानी सहसंयोजी यौगिक जो है वह आपका सी एच फोर है। कैसे है, देखिए सी यहाँ पे क्या है, कार्बन है। क्या है, सी जो है वह हमारा कार्बन है जो कि अधातु है। एच क्या है, हाइड्रोजन है जो कि यह भी क्या है, अधातु है। और देखिए दोनों अधातु मिलकर एक यौगिक का मीथेन का निर्माण कर रहा है। यह क्या है, मीथेन का उदाहरण है जो कि सहसंयोजिक यौगिक का उदाहरण है। आपको पहले भी बताया है कि क्या होगा, या तो वह दो अधातु होगा या दो से अधिक अधातु होगा, यानी दो या दो से अधातु तत्व मिलकर जो भी यौगिक का निर्माण करेंगे वह क्या होगा, सहसंयोजी यौगिक का होगा। और अगर कोई एक धातु और एक अधातु जब होगा वह दोनों मिलकर के जो यौगिक का निर्माण करेगा वह आपका आयनिक यौगिक कहलाएगा। क्या कहलाएगा, आयनिक यौगिक। अब देखिएगा आपको पहले भी बताए हैं कि चलिए आगे आपको आयनिक यौगिक समझाते हैं। क्या है आपका ऑप्शन है एन ए सी एल। क्या है एन ए सी एल, जिसमें आपको एन ए क्या मिल रहा है, सोडियम जो कि धातु है, उसके बाद सी एल जो कि क्लोरीन आपका अधातु है, दोनों मिलकर N A C L sodium chloride जो कि एक नमक है यह बना रहा है। तो यह क्या है, आयनिक यौगिक है। जैसे आयनिक यौगिक से जो है वह क्या होता है, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर प्रवाह होता है। जैसे अगर आपने नमक को घोल दीजिएगा उससे है कि अगर आप क्या कीजिएगा, विद्युत धारा प्रवाहित कीजिएगा तो उससे प्रवाहित होने लगेगा। तो यहाँ पे क्या है, यह हमारा आयनिक यौगिक का उदाहरण है। से उसके बाद है सी ए सी एल टू जो कि क्या है, यहाँ पे सी ए कैल्शियम आपका धातु है और सी एल टू क्लोराइड है जो कि क्या है, अधातु है। तो यह आपका क्या है, आयनिक यौगिक का ये भी उदाहरण है।
थर्ड है आपका N A two O. N A आपका सोडियम है जो कि धातु है और ओ आपका ऑक्सीजन है जो कि अधातु है। ये दोनों मिलकर के एन ए टू ओ बना रहा है, यानी सोडियम डाई क्या है, आयनिक यौगिक का उदाहरण है। यानी यह आपका आयनिक यौगिक, इसमें पूछा है सहसंयोजक यौगिक, जो आपका ऑप्शन नंबर ए है वह आपका करेक्ट आंसर है। यहाँ भी आपको आंसर दिया हुआ है ए। और उसके बाद यह जो है आपका तीनों सहसंयोजक क्या है, सॉरी आयनिक यौगिक का उदाहरण है। आशा करता हूँ कि आपने एक बार आपको फिर से बता देता हूँ, जहाँ यहाँ पे आपका प्रश्न था क्या था, आयनिक यौगिक, तो आपने इसको देख लिया, जो भी था क्या था N A C L M G C L two धातु और अधातु। अब देखिए इसको आपको एक बार समझा देते हैं क्या है। एन जैसे देखिए इसके पास क्या है, एन ए ले लेते हैं, एन ए सोडियम का है, इसका जो है वह एक है, क्या है दो कॉमा आठ कॉमा एक। अब देखिए क्लोरीन सत्रह नंबर पे है जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे दो कॉमा आठ कॉमा सात। अब आपको पहले भी बता दिए, आपको समझ में आ गया होगा सब चीज़। क्या करता है यह जो है कि अपना अष्टक पूर्ण करता है। अब देखिए इसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है तो यह क्या करेगा, यह जो है कि त्याग कर देगा। यानी यहाँ पे यह आयनिक यौगिक है जो कि क्या करता है, यह जो है इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण करता है। आपको पहले ही बताए हैं कि जो सहसंयोजक यौगिक हुआ वह साझेदारी करेगा, लेकिन जो क्या है आयनिक यौगिक होगा वह इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण करता है, यानी अपना इलेक्ट्रॉन दूसरे को या तो देगा या दूसरा कोई अपना उस दूसरे का इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। जैसे इसके पास देखिए सात इलेक्ट्रॉन है तो इसको आठ के पास करीब करीब पहुंचने में, यानी इसको सात है तो यह आठ तक पहुंचने में बहुत नज़दीक है, यानी यह जो है कि ग्रहण कर सकता है, अपना त्याग नहीं सकता है। लेकिन इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, अगर इसको जो है कि अष्टक पूर्ण करना होगा तो काफ़ी इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, जो कि यह अगर कहेगा कि मेरे पास एक है, तुम सात इलेक्ट्रॉन अपना दे दो, मैं स्टेबल हो जाऊंगा, क्या ऐसा हो सकता है? ऐसा होगा जिसके पास सात रुपये है और एक रुपये सिर्फ किसी के लिए कम हो रहा है तो वह अपना एक रुपये अगर जुगाड़ कर सकता है, लेकिन इसके पास क्या है, एक रुपये है और सात रुपये जुगाड़ करना है, वह एक एक रुपये जुगाड़ करेगा तो उसको सात घर जाना होगा, लेकिन यह तो एक ही घर जाएगा, सिर्फ इसका पूर्ण हो जाएगा। इसलिए क्या होता है, यहाँ पे सोडियम जो है वह अपना इलेक्ट्रॉन क्या करता है, यहाँ पे यह जो है त्याग कर देता है और इसको जो है कि दे देता है, तो यहाँ पे इसका इलेक्ट्रॉन यह खत्म हो जाता है और इसके पास यह जो आठ हो जाता है, यानी यह जो है पूर्ण हो जाता है, अपना अष्टक पूर्ण कर लेता है। और यह जो है ये अभी इस क्या है, इसके बाहरी कक्षा में भी अब आठ इलेक्ट्रॉन हो गया, यानी ये भी अब क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। यह जब एक त्याग दिया तो, तो उसी जो है जो इलेक्ट्रॉन त्यागता है उस पर प्लस चार्ज होता है और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उस पर माइनस चार्ज होता है। यानी जो भी इलेक्ट्रॉन त्यागेगा वह प्लस चार्ज और जो भी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उस पर माइनस चार्ज होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या है, वह आपका ऋण आवेशित कण है। इलेक्ट्रॉन जो है वह ऋण आवेशित कण है। अगर इसमें से एक ऋण घट रहा है तो इसके पास क्या होगा, फायदा ही ना है, और इसके पास एक ऋण तो क्या हो रहा है, बढ़ ही रहा है, तो यह जो है कि अधिक ऋण आवेशित होगा और यह जो है धन आवेशित होगा, इसलिए इस पर प्लस चार्ज और इस पर माइनस चार्ज होगा। तो वही जो है कि एन ए प्लस क्या होता है, एन ए प्लस और सी एल C L minus C L minus मिलकर क्या बनाता है? यह आपका एन ए सी एल बनाता है। क्या बनाता है? एन ए सी एल बनाता है, जो कि सोडियम क्लोराइड एक नमक है आपका, नमक का उदाहरण है, आयनिक यौगिक का उदाहरण है। आशा करता हूँ कि आपको जो भी क्वेश्चन बताया गया, जैसे आपको आयनिक यौगिक, सहसंयोजक यौगिक, सहसंयोजक बंधन, और उसके बाद आपको उसमें बंधन का प्रकार जो कि तीन वो था, एकल बंधन, द्विबंधन और त्रिबंधन, यह आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा, पहचानने का भी ट्रिक आपको मस्त लगा होगा, सहसंयोजक यौगिक भी, आयनिक यौगिक भी, और किस प्रकार से हम बंधन का प्रकार पहचान सकते हैं, उसका इलेक्ट्रॉन बिंदु किस प्रकार बना सकते हैं या उसकी संयोजकता किस प्रकार हम निकाल सकते हैं, यह आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा बहुत सारे। इसके लिए आपको एक चीज़ आवश्यकता पड़ेगी, परमाणु संख्या याद रहना चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास याद रहना चाहिए, या फिर उसको बनाने आना चाहिए। तो अगर नहीं आता है तो आप उसको कंप्लीट कर लीजिएगा। इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखेंगे। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो यह काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो जो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप वीडियो को कंटिन्यू कर सके। और अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा ताकि उन लोगों का भी हेल्प हो सके। पर डे इस पर आपको इस चैनल पर क्लास कराई जा रही है, यानी आपका पर डे क्लास चल रहा है, आपको एग्जाम तक पूरी तैयारी कराई जाएगी, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल मिलेगा आपको एग्जाम में, यहाँ पे आप तैयारी करते हैं तो। तो चलिए हम लोग इस वीडियो लेक्चर में इतना ही देखेंगे, मिलते हैं फिर नए वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। ऐसे ही आपको जो भी वीडियो चाहिए वह आप कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं।